Haldwani में बनभूलपुरा इलाके में बीते 8 फरवरी को अतिक्रमण हटाने गई प्रशासन और पुलिस की टीम पर पथराव और आगजनी के दौरान नगर निगम और सरकारी संपत्ति का भारी नुकसान हुआ। इसका आकलन करने के बाद नगर निगम ने मुख्य आरोपी अब्दुल मलिक को नुकसान की भरपाई के लिए वसूल नोटिस जारी कर दिया है। नगर निगम में आरोपी को 15 फरवरी तक भरपाई की रकम दो करोड़ पैंतालीस लाख रुपए अदा करने को कहा है। डेडलाइन के उल्लंघन पर कानूनी कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई है। Haldwani जिले के बनभूलपुरा में हिंसा के चार दिन बाद मुस्लिम परिवारों ने जिले से बाहर शोषित क्षेत्रों की ओर पलायन करना शुरू कर दिया है। लगभग 500 से अधिक परिवार शहर छोड़ चुके हैं। कई परिवारों को पैदल ही अपने सामानों के साथ सड़कों पर देखा गया। क्षेत्र में फिलहाल कर्फ्यू लगा है और इस वजह से वाहनों की आवाजाही बंद है। बनभूलपुरा में कथित अवैध मस्जिद और मदरसे पर प्रशासन द्वारा चलाए गए विध्वंस अभियान के बाद हुई हिंसा को लेकर इलाके में तलाशी अभियान चलाया गया। मामले में पुलिस ने अब तक 30 लोगों को गिरफ्तार किया और कई लोग अभी भी रडार पर हैं। गिरफ्तार लोगों के कब्जे से uttarakhand पुलिस ने कई हथियार भी बरामद किए। प्रशासन ने अब Haldwani के कई हिस्सों से कर्फ्यू में ढील दे दी है, लेकिन जिले का बनभूलपुरा इलाका अब भी भीषण कर्फ्यू की चपेट में है। लोगों से सख्ती से कहा गया कि वे घर के अंदर ही रहे, कानून का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई की चेतावनी दी गई है। जिन इलाकों में अभी भी कर्फ्यू लगा हुआ है उन्हें छोड़कर Haldwani के कई हिस्सों में इंटरनेट सेवाएं बहाल कर दी गई हैं। हालात तनावपूर्ण होने के चलते मुस्लिम परिवार अपना घर छोड़कर पलायन कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन ने बनभूलपुरा के सभी एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को सील कर रखा है। यहाँ से ना तो लोग बाहर जाने की इजाज़त है और ना ही कोई अंदर आ सकता है। सूत्रों ने बताया कि इलाके को सील करने का फैसला पुलिस ने इसलिए लिया है क्योंकि जांचकर्ताओं को लगता है कि बड़े पैमाने पर हिंसा में शामिल दंगाई भाग भी सकते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।